हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए October 2024 की Love Tarot Reading. तो अगर आप जानना चाहते हैं कि अक्टूबर मंथ में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है, क्या आपके Partner की आपके लिए एनर्जीज रहेंगी, क्या आप महसूस करेंगे आप दोनों के बीच में अक्टूबर मंथ में क्या रहेगा, कौन सी छोटी छोटी सी बातें हैं जिनका ख्याल रख के आप अक्टूबर मंथ की एनर्जीज़ को बदल सकते हैं, अक्टूबर मंथ में अपनी लव लाइफ को बेहतर कर सकते हैं, तो ये रीडिंग आपके लिए है। और इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो चलिए जी शुरू करते हैं आप लोगों के लिए October 2024 की Love Tarot Reading. Capricorns, आप लोगों के लिए देखें कि October 2024 में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है। मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट ऑफ कार्ड्स में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट ऑफ कार्ड्स में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे and third set of cards में हम देखेंगे कि फाइनली अक्टूबर मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है फोर ऑफ सोर्ड्स रिवर्स। और ये कार्ड कहता है कि कुछ टाइम से या फिर अक्टूबर स्टार्टिंग में आप बहुत ज़्यादा इनिशिएटिव्स, एक्शन Partner के लिए, इस Relationship के लिए नहीं लेना चाह रहे हैं या फिर नहीं ले रहे हैं। किसी लेवल पे आप विड्रॉ करते हुए दिख रहे हैं, कहीं वो एक एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट भी मिसिंग रहता हुआ दिख रहा है। किसी चीज़ की हो सकता है फ़िक्र भी है, परेशानी भी है। अब देखिए इसके लिए सब Capricorns के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे, लेकिन डीपर लेवल के लिए bad intentions, hurt and fake के कार्ड्स कहते हैं। शायद आपको आपके Partner की कोई बात बुरी लग गई, शायद उन्होंने ऐसा कुछ कर दिया, कह दिया जो आपको बहुत ज़्यादा हर्ट किया। और यहाँ पे देखिए बैड इंटेंशंस का कार्ड भी कहीं इसी चीज़ को कंफर्म करता है। शायद आप अपने Partner पर पूरी तरीके से ट्रस्ट नहीं कर पा रहे हैं, मन ही मन डीपर लेवल के लिए आपको ऐसे लग रहा है कि उनके इंटेंशंस, उनके मोटिव्स आपके लिए ठीक नहीं हैं। और देखिए कितनी बार ये होता है ना कि हम इस चीज़ को एक्सेप्ट ही नहीं करते हैं, हालांकि हमें मन ही मन कहीं you know डीपर लेवल के लिए पता होता है, और कितनी बारी हम एक्सेप्ट करते हैं और दोनों ही सिनेरियो में एक हंड्रेड परसेंट तो हम नहीं फील करते हैं। ऑब्वियसली एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट भी नहीं रहती है, क्योंकि जिस इंसान को हम प्यार करते हैं अगर हमें ऐसा लगे कि भाई उनकी इंटेंशंस ही हमारे लिए ठीक नहीं हैं तो फिर हम परेशान तो होंगे ही। और यहाँ पे देखिए फेक का कार्ड भी कहता है कहीं मन ही मन आपको इस चीज़ का एहसास है, आपको पता है, या फिर आपको ऐसे लग रहा है कि आपके Partner जो भी कह रहे हैं, कर रहे हैं, वो ट्रू नहीं है। कहीं एक फेक, you know, नकली नकली सी एनर्जीज उनकी तरफ से आपको महसूस हो रही हैं। उनका प्यार हो सकता है आपको नकली लग रहा है, उनकी फीलिंग्स आपको नकली लग रही हैं, और जो भी चीज़ें मेरे माइंड में आ रही हैं वो मैं आपको कह रही हूँ। कुछ भी हो सकता है जो आपको आपके Partner का नकली लग रहा है। एंड इसीलिए या फिर अदरवाइज भी क्वीन ऑफ कप्स का कार्ड कहता है बहुत ज़्यादा इमोशनली वीक महसूस कर रहे हैं। Weak, I don't know is the right word, मतलब लो फील कर रहे हैं इमोशनली। अगेन मैं कहूँगी बहुत लो फील कर रहे हैं।
आपके बहुत मूड स्विंग्स हो रहे हैं। और यहाँ पर फाइव ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहता है कि कहीं आपको ऐसे लग रहा है कि ये जो भी हो रहा है वो फेयर नहीं है, ये आप नहीं डिज़र्व करते हैं, कहीं आपके साथ जस्टिस नहीं हो रहा है। फिर से मैं कहूँगी आपके साथ चीज़ें बहुत अनफेयर हो रही हैं। और देखिए Capricorn, जब तक हम सामने वाले को ब्लेम करते रहते हैं, सामने वाले को जो भी चीज़ हमारी लाइफ में हो रही है उसके लिए रिस्पॉन्सिबल ठहराते रहते हैं, तब तक हम अपनी सिचुएशन में बदलाव नहीं ला पाते हैं। मोस्ट ऑफ द टाइम्स या एट टाइम्स सामने वाले की गलती होती है, बट you know reason हम होते हैं। अगर वो हमारे साथ गलत बिहेव कर रहे हैं तो कहीं हम उनको अलाउ कर रहे हैं। और प्यार में ऐसा होता है, हम इतना प्यार करते हैं सामने वाले से कि उनकी गलत बातें भी सहन करते हैं और फिर वो हमारे साथ वही गलत एटीट्यूड करते हैं। हमें पता होता है कि you know वो हमारे साथ रियल नहीं है, फिर भी अगर हम, फिर से मैं कहूँगी, उनको अलाउ करते हैं अपनी लाइफ में, तो कहीं हम ही रिस्पॉन्सिबल हुए हैं ना। क्योंकि देखिए जब पता है कि ठीक इंटेंशंस नहीं हैं तो जितना भी हर्ट हो रहा है उसको let go करें, आगे बढ़ें। कुछ टाइम के लिए बुरा लगेगा लेकिन बाद में ठीक हो जाएंगे, क्योंकि कोई भी तकलीफ़, कोई भी दुख, कोई भी चीज़ इस दुनिया में परमानेंट नहीं है। Trust me, everything is transitory. और जब हम उसी सिचुएशन में उसी you know इंसान के साथ आगे बढ़ते जाते हैं, टॉलरेट करते हैं, तो फिर यही चीज़ हमारी लाइफ में इंक्रीज़ होती है। तो यहाँ पर मैं आपको यही कहूँगी कि अगर आप उनको नहीं ट्रस्ट कर पा रहे हैं, नहीं आपको उनकी फीलिंग्स, इंटेंशंस या जो भी वो कह रहे हैं कर रहे हैं रियल लग रहा है, तो प्लीज़ हर्ट कर रहा है कोई बात नहीं, आप इस Relationship में आगे ना बढ़ें, आप पॉज ले लें और आप दूसरी जो चीज़ें आपकी लाइफ में हैं उन पर फोकस करें। अब देखते हैं कि आपके Partner की क्या एनर्जीज हैं। तो देखिए आपके Partner के लिए यहाँ पे प्लेयर, हुकअप के कार्ड्स हैं और ये दोनों ही कार्ड्स बहुत ही क्लियरली कहते हैं कि कहीं वो उतने सीरियस नहीं हैं आपको लेकर। वरना ऐसे सीरियस नहीं है मतलब मुझे नहीं लगता कि वो लॉन्ग टर्म आपके लिए सोच रहे हैं या फिर वो कुछ serious, serious in the sense marriage, live in या फिर एक लॉन्ग टर्म के लिए Relationship आपके साथ सोच रहे हैं। I know आजकल बच्चे तो मैरिज बहुत इंस्टेंटली चाहते भी नहीं है, but you know at least किसी लेवल पे कमिटमेंट देने के मूड में नहीं रहते हुए दिख रहे हैं, लॉन्ग टर्म Relationship के स्टेट ऑफ माइंड में नहीं रहते हुए दिख रहे हैं। हालांकि देखिए सरफेस लेवल के लिए डेफिनेटली वो आपको कह रहे होंगे कि वो आपसे बहुत प्यार करते हैं, आपके बगैर नहीं रह सकते हैं, और हो सकता है कि वो आपको प्यार करते हैं। आजकल ना प्यार का मतलब ये नहीं होता कि भाई लॉन्ग टर्म के लिए साथ में चलेंगे। प्यार का मतलब मैं प्यार करता हूँ लेकिन मैं या करती हूँ लेकिन मैं फ्यूचर नहीं अभी सोच रही हूँ या मैं फ्यूचर नहीं चाहती हूँ या चाहता हूँ आपके साथ। तो यहाँ पे देखिए एम्प्रेस का कार्ड बहुत ही क्लियरली कहता है कि उनके मन में लव है, फीलिंग है और कहीं वो आपके साथ Relationship रखना चाहते हैं, बट मुझे नहीं लगता कि वो you know long term के लिए चाहते हैं या फिर बहुत ज़्यादा अगेन सीरियस थोड़ा नेगेटिव वर्ड है, लेकिन I hope कि आप सीरियस का मतलब समझ रहे हैं। एंड यहाँ पर liking photos queen of wands reverse के कार्ड्स कहते हैं कि कहीं एंड अक्टूबर में उनका एंथुजियाज्म एक्साइटमेंट थोड़ा सा लो हो सकता है और आपकी फ़ोटोज़ पिक्चर्स को वो देख रहे हैं लाइक कर रहे हैं, आप क्या कर रहे हैं उस पर भी उनकी नज़र है। अब देखते हैं कि अक्टूबर मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए अक्टूबर मंथ के लिए यहाँ पर फियर ऑफ कमिटमेंट का कार्ड है। तो जो मैंने अभी आपको कहा वही अक्टूबर मंथ की एनर्जीज कंफर्म कर रही हैं और आप दोनों में से किसी एक के लिए भी ये एनर्जीज रह सकती हैं, जहाँ पे अगेन मैं कहूँगी या तो आप या आपके Partner कमिटमेंट को लेकर एक फियर रह रहा है उनके मन में। अब देखिए हो सकता है आपको भी कमिटमेंट का फियर हो, आपके रीजंस अलग हो सकते हैं, आपके Partner के रीजंस अलग रहेंगे। आपके रीजंस ये हैं कि आप उनको ट्रस्ट नहीं कर पा रहे हैं, आपको लग रहा है उनके इंटेंशंस ठीक नहीं है, अगर आपकी तरफ से फियर ऑफ कमिटमेंट है। और Partner की तरफ से है तो देखिए यहाँ पर प्लेयर के कार्ड बहुत क्लियरली बताता है कि वो कहीं एक ही Relationship में अभी नहीं है, आपके अलावा और भी उनकी लाइफ में लोग हैं, या फिर बहुत एक कैजुअल लाइट सी फ्लर्टिंग लाइट सा Relationship वो चाह रहे हैं। और कहीं player again playing with feelings, playing with emotions, तो मुझे नहीं लग रहा कि बहुत वो इमोशनल है, सेंटिमेंटल है। हालांकि फिर से मैं कहूँगी हो सकता है सरफेस लेवल के लिए आपको बहुत ज़्यादा बोल रही हूँ, जैसे कि बहुत आपकी केयर करते हैं, बहुत उनके मन में फीलिंग्स हैं। और देखिए फिर से इस चीज़ को क्लियर करूँगी, हो सकता है ऐसा हो, बट you know player का मतलब यही होता है कि बहुत कैजुअल हैं इस Relationship को लेकर। Yes, casual is the right word. Serious negative हो जाता है, सीरियस का जो अदर वर्ड होता है वो कैजुअल, मतलब बहुत ही कैजुअल, केयर फ्री, केयरलेस तरीके से वो इस Relationship को अक्टूबर मंथ में लेते हुए दिख रहे हैं। फिर से देखिए फियर ऑफ कमिटमेंट रहता हुआ दिख रहा है, आपकी तरफ से भी हो सकता है, उनकी तरफ से भी, और मैंने बहुत क्लियरली समझाया रीजंस क्या होंगे। और यहाँ पर देखिए two of pentacles and knight of swords के कार्ड भी इसी चीज़ को कंफर्म करते हैं कि एक स्टेबिलिटी इस Relationship में नहीं रहती हुई दिख रही है। और हमने आप दोनों की एनर्जीज में भी इसी चीज़ को देखा, खासकर आपके Partner की एनर्जीज में। Knights they don't stay, they come and go, तो कहीं इन एंड आउट वाली एनर्जीज हो रही हैं, या तो आप सॉरी या वो ना तो कम्प्लीटली आ रहे हैं और ना ही इस Relationship से जा रहे हैं। टू ऑफ पेंटिकल्स भी अप एंड डाउन की हो, होने की बात करता है, इन एंड आउट होने की बात करता है, और ये भी कहता है कि हो सकता है कि आपकी लाइफ में या आपके Partner की लाइफ में एक दूसरे के अलावा कोई और चीज़ें भी हैं, कोई और इंसान भी है जिसको मैनेज कर रहे हैं। ज़्यादा आपके Partner के लिए रहता हुआ दिख रहा है। क्विक स्टार्ट, थोड़े से इम्पल्सिव हो रहे हैं, थोड़ी सी जल्दबाजी कर रहे हैं। और देखिए बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड का कार्ड कहता है कि कहीं अक्टूबर मंथ में ब्रेकअप नहीं मुझे होता हुआ दिख रहा है। अब इक्का दुक्का का हो जाए तो बात अलग है, अगर आप बहुत असर्टिव हो जाएं, बहुत क्लियर हो जाएं, बट बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड वाली एनर्जीज हैं और कहीं you know आप दोनों कनेक्टेड हैं, बट कहीं फिर से मैं कहूँगी स्टेबिलिटी नहीं रहती हुई दिख रही है, कहीं लॉन्ग टर्म कमिटमेंट नहीं रहती हुई दिख रही है, बहुत कैजुअली चीज़ें रहती हुई दिख रही हैं। एक कमिटमेंट का फियर आप दोनों या आप दोनों में से किसी एक को रहता हुआ दिख रहा है। तो ये था Capricorns आप लोगों के लिए October 2024 की Love Tarot Reading. और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को ज़रूर लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें।